थोड़ा सा धैर्य से रहें, उनके प्रस्ताव का, उनके सहयोग का जनता दल यू शुक्रिया बोलता है, तो थोड़ा सा धैर्य से भी समय का इंतज़ार कर लेना है। अब ऐसा है कि जगता बाबू हैं, यही क्या कम बड़ी बात है कि कभी-कभी बोलते हैं तो भी बोल रहे हैं। हमारे देश का संविधान है वो धार्मिक एतबार से स्वतंत्रता दिए हुआ है, जिसको जो मजहब पसंद है वो अपना है।
एक तरफ जहाँ Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और भाजपा की दोस्ती टूटने पर लगी हुई है, यानी लगातार कई ऐसे मुद्दे हैं जिससे मुख्यमंत्री नीतीश कुमार भाजपा से अलग हैं और कई नेताओं की बयानबाजियां लगातार भाजपा और नीतीश कुमार यानी जदयू के बीच की जो दूरियां हैं वो बढ़ा रही हैं। ऐसे में राजद के तरफ से ऑफर दिया जाता है, हालांकि उसके बाद नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने इस ऑफर को नकार दिया। अब कहीं ना कहीं एक तरफ जहां भाजपा नीतीश कुमार के साथ सरकार चलाना चाहती है, वहीं नीतीश कुमार Bihar के मुख्यमंत्री बने रहने के लिए भाजपा का सहयोग ले रही है। एनडीए में सभी चार दल हैं, ऐसे में एनडीए के चार दलों की अलग-अलग मंशा, अलग-अलग प्रारूप देखने को मिलता है, अलग-अलग विचारधाराओं के आधार पर वो काम करते हैं। खास बात यह है कि एनडीए में कई ऐसे दल हैं जो सांप्रदायिक मुद्दे पर खुलकर बोलने से बचते हैं और कई ऐसे पार्टियां हैं जो सांप्रदायिक मुद्दे पर खुलकर बोलती हैं। अगर हम बात करें मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की तो वो सेकुलर नेता कहे जाते हैं। ऐसे में अब उनके पार्टी के नेता गुलाम रसूल बलियावी का एक बयान काफी तेजी से वायरल हो रहा है। उन्होंने सूर्य नमस्कार का विरोध किया और कहा कि हम अल्लाह को सजदा करते हैं और अल्लाह ने जिसको बनाया उसकी सजदा क्यों करें, यानी सूर्य को पैदा करने वाले अल्लाह हैं तो हम अल्लाह की सजदा करते हैं। आप वीडियो देखिए क्या कुछ कह रहे हैं गुलाम रसूल बलियावी।
दुनिया जानती है कि देश में एक लौता लीडर नीतीश कुमार जी हैं, जिन्होंने जातीय आधारित जनगणना की बात शुरू की। समर्थन में Bihar में सारे दल आए और सारे दलों के साथ-साथ अन्य राज्यों के राजनीतिक दल भी आए और कई राज्यों के माननीय मुख्यमंत्री भी समर्थन में उतरे हैं। और माननीय मुख्यमंत्री के नेतृत्व में जो शिष्टमंडल मिला था उसमें सारे दल के लोग थे, सत्ता पक्ष विपक्ष सब थे, और सबने मिलकर एक सुर एक साथ उस प्रस्ताव का समर्थन किया था जिसमें क्लियर और बिल्कुल वाज़ेह कंसेप्ट के साथ कि जनगणना में जाति आधारित जनगणना कराई जाए, ये डिमांड है। और ये तो Bihar का नहीं, अब तो पूरे देश का डिमांड हो चुका है, पूरा देश इस बात को मांग कर रहा है। तो इसमें तो बहुत कुछ नहीं है, एक कॉलम ही तो बढ़ाना है, न एक्स्ट्रा कोई पैसा खर्च होना है, न एक्स्ट्रा इस पर कोई आदमी लगाना है। एक बार हो जाए, उन्नीस सौ पैंतीस में हुआ है, उसके बाद तो दोबारा हुआ नहीं है। अब समर्थन में तो समर्थन में तो सदन में भी थे, प्राइम मिनिस्टर के साथ क्या मिलने में भी थे, उसके बाद भी वो समर्थन में है। इसके लिए हम उनका दिल की अथाह गहराइयों से शुक्रिया अदा करते हैं। अब ऐसा है कि जगता बाबू हैं, यही क्या कम बड़ी बात है कि कभी-कभी बोलते हैं तो भी बोल रहे हैं।
तेजस्वी कह रहे हैं कि नीतीश कुमार जातीय जनगणना को लेकर के नौटंकी कर रहे हैं। अगर राज्य सरकार अपने खर्च पे करा सकती है तो क्यों नहीं कराई जा रही है जातीय जनगणना?
अब अगर उनको लगता है नौटंकी कर रहे हैं तो प्राइम मिनिस्टर के यहाँ मिलने तो वो गए थे ना साथ में, तो अंदाज़ा उस दिन नहीं हुआ। थोड़ा सा धैर्य से रहें, उनके प्रस्ताव का, उनके सहयोग का जनता दल यू शुक्रिया बोलता है, तो थोड़ा सा धैर्य से भी समय का इंतज़ार कर लेना चाहिए। उस पर हर व्यक्ति पालन कर रहा है और सबको करना चाहिए। अब रहा ये कि सूर्य नमस्कार क्या है, तो ये कोई धार्मिक एतबार से जो हमारे देश का संविधान है वो धार्मिक एतबार से स्वतंत्रता दिए हुआ है, जिसको जो मजहब पसंद है वो अपना है। अब रहा ये कि सूर्य नमस्कार को अगर कोई अपना धार्मिक मुद्दा मानता है तो माने। इस्लाम में मुसलमानों के यहाँ सिर्फ एक अल्लाह का सजदा होना है, मुसलमान उसकी सजदा कतई नहीं करेगा जिस चीज़ को अल्लाह ने पैदा किया है। तो सूरज को अल्लाह ने पैदा किया है तो हम उस पैदा करने वाले का सजदा करेंगे, जो चीज़ पैदा हुई है उसका सजदा नहीं करेंगे।
तो देखा आपने, जदयू के एमएलसी गुलाम रसूल बलियावी ने इस मुद्दे को लेकर साफ कर दिया है कि सूर्य नमस्कार का विरोध वो क्यों करते हैं, किस मुद्दे को लेकर करते हैं। लगातार ऐसे मसले को लेकर गुलाम रसूल बलियावी का बयान आना लाजमी हो जाता है और खास तौर पे तब जब भाजपा कोई सांप्रदायिक मुद्दे को लेकर राजनीतिक रंग देती है तब गुलाम रसूल बलियावी का ऐसा बयान आता है। अब ऐसे में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की पार्टी के तरफ से यह बयान माना जा रहा है। जदयू के एमएलसी हैं और कद्दावर नेता हैं, तो देखने वाली बात यह हुई कि भाजपा इस मुद्दे को लेकर कैसे कैच करती है और खास तौर पर तब जब Bihar में कई मुद्दों को लेकर भाजपा और जदयू में नहीं बन रही है। एक बार फिर से नए मुद्दे सामने आ गए। फिलहाल इस खबर में इतना ही।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।